नमस्कार दोस्तों चत्तीजगर लेटस्ट न्यूज अपडेट में तो इस समय बड़ी खबर सामने आई हैं घर में घुसकर युवती से छेरचार फिर उसके माबाप को पीटा युवती ने कहा था तू शादी शुदा है मेरा पीछा छोड़ दे इसलिए गाली भी दी जश् में एक युवती से घर में घुसकर छेरचार और उसके माबाप के साथ मारपीट का मामला सामने आया है असल में युवक ने अपनी शादी शुदा होने की बात युवती से छिपाए थी और लड़की को प्रेम प्रसंग में फसा लिया था तब जब लड़की को इस बात की जानकारी लग गई तब उसने साफ कह दिया कि तू शादी शुदा है मेरा पीछा छोड़ दे इसलिए आरोपी ने इस वारदात को अंजाम दिया था पुलिस ने अब आरोपी युवक को गिरफतार कर लिया है मामला तपकरा थानाक शेतरका है जानकारी के मताबिक आरोपी ब पता चल गया कि बीरेंद्र पहले से शादी शुदा है इस पर उसने युवक से बात करना बंद कर दिया बस इसी बात से युवक नाराज था बताया गया कि एक मई को आरोपी ने लड़की को फोन किया और कहा कि मैं तेरे घर आ रहा हूँ इसके बाद उसके घर पहुँच गया और गाली गलोज करने लग गया आरोपी ने कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं लेकिन लड़की बात करने राजी नहीं हुई है बाद में आरोपी उसके घर से चला गया था इसके बाद आरोपी दो मई की रात को फिर से लड़की के घर पहुँच गया और उसन पूरे मामले की शिकायत पुलिस से की जिसके बाद पुलिस में आरोपी को गिरफतार कर लिया है